दोस्तों, berojgari अब अपने चरम सीमा पर जा सकती है। उसका रीजन ये हो रहा है कि बहुत सारी बड़ी-बड़ी कंपनियां जो हैं अपनी कंपनियों से छटनी कर रही हैं, छटाई का काम कर रही हैं। हजारों लोगों को जो है नौकरियों से निकाला जा चुका है कुछ ही समय के अंदर ही अंदर। इसको देखते हुए ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में berojgari बहुत ही ज़्यादा बढ़ने वाली है। हम इसके बारे में थोड़ा डिटेल्स में समझने वाले हैं कि आखिर में ऐसा क्यों हो रहा है, क्या है इसका कारण। इसको जानने के लिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें और साथ में हम ये भी समझेंगे कि आखिर में कौन-कौन सी कंपनियां कितने कितने वर्कर्स को, कितने कितने अपने स्टाफ को निकाला है, उन सब के बारे में हम लोग समझेंगे। जानने के लिए बस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को Subscribe करें, क्योंकि इस टाइप की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं लेकर के आता रहता हूँ। वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला बढ़ाएं, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन का काम करता है। तो आइए दोस्तों, हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। तो actually micro blogging platform Twitter को 44 मिलियन डॉलर में खरीदने के तुरंत बाद ही एलन मस्क ने ट्विटर के करीब आधे कर्मचारियों की छटनी कर दी है। इतनी बड़ी मात्रा में कर्मचारियों को निकालने की वजह को मस्क ने कंपनी की आर्थिक स्थिति को ठीक करना बताया है। सिर्फ इतना ही नहीं, ट्विटर की कमान संभालते ही एलन मस्क ने माइक्रो ब्लॉगिंग साइट के सीएफओ, सीईओ और पॉलिसी चीफ को भी बाहर का रास्ता दिखाया था। ट्विटर के साथ ही कई बड़ी और कई सारी छोटी कंपनियां भी अपने यहां बहुत ही बड़ी मात्रा में छटनी का काम कर रही हैं। कारण की अगर हम बात करें आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, तो मीडिया रिपोर्ट की माने तो अक्टूबर तक के आंकड़ों में इस साल में अब तक माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, इंटेल जैसी बड़ी टेक कंपनियों ने 45,000 से ज्यादा कर्मचारियों की छटनी की है। कई छोटी और बड़ी टेक कंपनियों ने भी छटनी करने की घोषणा की है और नई हायरिंग को भी अभी फिलहाल के लिए रोक दिया गया है, यानी कोई नई नौकरी फिलहाल नहीं मिल रही है। इनमें ऐसी कंपनियां भी शामिल हैं जिन्होंने कोरोना काल में ऑनलाइन बिजनेस में मोटी कमाई की है। कंपनी का कहना है कि लॉकडाउन में ऑनलाइन बिजनेस के चलते अधिक मात्रा में हायरिंग कर ली गई थी, जिसे अब बैलेंस में लाने की कोशिश की जा रही है। सिर्फ अमेरिकी कंपनियां ही नहीं, भारतीय IT कंपनियां भी नई हायरिंग से कतरा रही हैं, नई जॉब नहीं दे रही हैं। इसके अगर हम मुख्य कारण की बात करें तो दरअसल आर्थिक मंदी की आहट से दुनिया भर में टेक कंपनियां डरी हुई हैं। पहले कोरोना लॉकडाउन और अब रूस यूक्रेन युद्ध की वजह से ग्लोबल मार्केट में अनिश्चितता बढ़ने से टेक कंपनियों ने हायरिंग पर रोक लगा दिया है और बड़ी मात्रा में कर्मचारियों की छटनी भी शुरू कर दी है। इसके पीछे रूस यूक्रेन युद्ध की वजह से सप्लाई चेन में दिक्कत आने को भी बहुत बड़ी वजह बताई जा रही है। कोरोना के बढ़ते मामले की वजह से चीन में लॉकडाउन लग रहा है, जिसकी वजह से सप्लाई चेन और टेक कंपनियों की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। तो आइए अब हम बात करते हैं कि एक्चुअली किन-किन कंपनियों में कितना कितना जो है छटनी हो रही है, कैसे कैसे हुआ है, जिसके आधार पर ऐसा कहा जा रहा है। तो ट्विटर में 50% कर्मचारियों को जो है नौकरी से निकाल दिया गया है। करीब करीब तीन हजार 700 लोगों की छटनी हो गई है। इसके अलावा नेटफ्लिक्स के अंदर 500 कर्मचारियों को निकाल दिया गया है। एल के अंदर जो है पांच फीसदी वर्कफोर्स जो है घटाया गया है। साथ में ही टेक महिंद्रा जो है 1.4 फीसदी जो है अपने यहां से स्टाफ को कम किया है। विप्रो ने कर्मचारियों पर आने वाले अधिक खर्च के चलते 6.5 फीसदी जो है वर्कलोड जो है अपना कम किया है, यानी वर्कर्स को जो है घटाया है। इसके साथ में स्नैपचैट के अंदर जो है स्टॉक में 40 फीसदी की गिरावट के चलते 20 फीसदी छटनी जो है की तैयारी हो चुकी है। 1000 कर्मचारियों की नौकरी जा सकती है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। इसके अलावा शॉपिफाई की अगर हम बात करें तो कंपनी ने 10 फीसदी कर्मचारियों की छटनी का ऐलान किया हुआ है। 1000 से ज्यादा कर्मचारियों की नौकरी जा सकती है। साथ में माइक्रोसॉफ्ट की अगर हम बात करें तो कमाई घटने से जुलाई से अब तक कंपनी करीब करीब एक फीसदी कर्मचारियों की जो है छटनी कर चुकी है। इसके साथ में इंटेल की अगर बात किया जाए तो कंपनी 20 फीसदी कर्मचारियों को जो है छटनी कर चुकी है, 20 फीसदी कर्मचारियों को निकाल चुकी है। साथ में सीगेट कंपनी की अगर हम बात करें तो कंपनी ने आठ फीसदी कर्मचारियों की छटनी करने के लिए तैयार बैठी हुई है, बिल्कुल भी ऐलान कर दिया है। यानी आठ फीसदी में इनके तीन हजार कर्मचारी आते हैं जो नौकरी से हाथ धो बैठ से सकते हैं। इसके अलावा लिफ्ट की अगर हम बात करें तो पिछले एक महीने में ही कंपनी ने तेरह फीसदी कर्मचारियों की छटनी कर दी है, करीब सात सौ कर्मचारी जो है नौकरी से हाथ धो बैठे हैं। इसके अलावा स्ट्राइप की अगर हम बात करें तो कंपनी चौदह फीसदी जो है वर्कफोर्स को कम करने की तैयारी कर रही है, इसमें करीब ग्यारह सौ बीस कर्मचारियों की नौकरी जा सकती है। इसके अलावा ओपन डोर की अगर बात करें तो कंपनी अट्ठारह फीसदी कर्मचारियों की छटनी करने के लिए तैयारी कर रही है, इसमें करीब पांच सौ पचास कर्मचारी जो है बाहर निकल सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से बेरोजगारी बढ़ने की बात अगर की जाए, जिनके पास रोजगार था वो भी छिन रहा है। ये कैसा पॉलिसी हो चुका है पूरे देश पूरी दुनिया का कि लोग बिल्कुल त्राही त्राही कर रहे हैं। अगले आने वाले दिनों में लोगों का कैसे खर्चा पानी चलेगा, लोग जो जॉब कर रहे थे अच्छे अच्छे स्टैंडर्ड जो अपना मेंटेन कर रहे थे वो कैसे मेंटेन करेंगे, क्या हो सकता है आगे, कुछ भी कहा नहीं जा सकता। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला बढ़ाते रहें, क्योंकि मैं इस तरह की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लेकर के आता रहता हूं। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को Subscribe करने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।